स्टुडेंट्स आज हम पढ़ेंगे सेडिमेंट्रिक रॉक्स के बारे में सेडिमेंट्रिक रॉक्स की अगर हम बात करें तो ये चिटानों की रॉक्स की एक किसम है और रॉक्स जो हैं चिटाने जो हैं अगर हम इनकी बात करें तो ये मौजूद होती है हमारी जमीन के नीचे यानि के जहां पे हमारी जमीन है जहां पे हम पाउं रखते हैं उस ग्राउंट के नीचे क्या चीज़ मौजूद होती है उस ग्राउंट के नीचे मौजूद होती है चटाने और ये चिटाने जो हैं वो बहुत बड़े बड़े जब पत्थर होते हैं तो हम उन्हें कहते हैं कि ये चिटाने हैं और ये चिटाने क्या होती हैं ये नमकियात से मिलके बनती हैं और ये नमकियात मौजूद होती हैं हमारी जमीन में अब नमकियात जो हैं ये क्या हैं ये ज़र हम बात करें हमारा हम जो नमक इस्ताब करते हैं उसमें भी मिन्रिल मौजूद होती है जैसा के सोडियम अब ये मिन्रिल्स जमीन के अंदर मौजूद होती है और जब ये Eγグreacı Watch होती है Eggregate का मतलब है अगर्टी होती है जमा होती है तो ये ठोस हालत में, सॉलिड हालत में तबदील हो जाती है सॉलिड कोई भी ऐसी चीज होती है जो के सख्त होती है और जब ये सख्त हो जाती है तो ये रॉक्स बनाती है यानि के चटाने बनाती है और ये जो चटाने हैं, इन में से कुछ जो हैं वो हम कहते हैं कि ये Sedimentary Rocks हैं और Sedimentary Rocks जो हैं ये किस तरह से बनती हैं? ये बनती हैं, Accumulation की वज़ा से यानि कि मुखतलिफ किसम की चीजे जब जमा होती हैं Accumulate होती है, accumulation जो word है, उसका मतलब होता है, जमा होना अब उनके जमा होने की वज़ा से जो चिटाने बनती हैं उने कहते हैं सेडिमेंटरी रॉक्स और जो चीजें जमा होती हैं अगर हम उनकी बात करें कि वो क्या क्या हैं तो वो क्या होती हैं जो पहले से मौजूद चिटाने हैं वो भी हो सकती हैं यहाँ पर यह जो दोनों तस्वीरे हैं, यह चितनों की तस्वीरे हैं, यह आपको चितने दिखाई गई हैं. अब चितनों का चितने तो बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, लकिन यहाँ पर हमने उसका एक छोटा सा हिसा लिया है. अब होता क्या है कि जो पहले से मौजूद जमीन के नीचे जो बहुत पहले रॉक्स मौजूद हैं उनकी वज़ा से और नमकियात की वज़ा से मिनरल्स की वज़ा से और और्गनिजम्स की वज़ा से यनि कि जानदार की वज़ा से जो रॉक्स बनती है उनके जमा होने की वज इसके इलावा नमकियात भी शामिल हैं, मिनरल्स भी शामिल हैं, इसके इलावा उसमें सैंड यानिके रेट भी शामिल हो सकती हैं, और रेट के इलावा और कौन कौन से चीज़ें शामिल होती हैं, उसके अंदर शामिल होती हैं मट्टी यानिके मड्ड और और और्गनिजम्स organism's किस तरह से शामिल होते हैं जैसे कि जब इनसान जो है जब उनकी death हो जाती है तो आहस्ता आहस्ता क्या होता है कि वो दुबारा से जो है वो जमीन के अंदर चले जाते हैं जब जमीन के अंदर जाते हैं तो काफी अरसे बाद हजारों साल बाद वो क्या होते हैं वो इन चटानों का हिस्सा बन जाते हैं बिल्कुल उसी तरह से अगर हम पौदों की बात करें तो पौदों के पते जो हैं जब वो जमीन पे गिरते हैं या पौदे जो हैं जब वो जड़ों से उकھर जाते हैं और जमीन पे पड़े रहते हैं तो वो भी इन चटानों का हिस्सा बन जाते हैं और बिल्कुल उसी तरह और्गनिजम्स में जानवर भी शामिल होते हैं और जब जानवरों की डेथ हो जाती है वो मर जाते हैं और वो गलते हैं, सरते हैं, तो वो भी क्या करती हैं, आहिस्ता आहिस्ता जमीन का हिस्सा बनते हैं, और जमीन में जब हजारों साल गुजर जाते हैं, तो ये सारी चीजें मिलके क्या बना देती हैं, ये सारी चीजें घर्टी होती हैं, और सॉलिट फॉर्म में जब हो जाती ह तो ये बनाती हैं sedimentary rocks अब ये जो sedimentary rocks हैं जो के आपको यहाँ पे तस्वीर में भी नज़र आ रही हैं इनकी मुखतलिफ किसम की एक्जामपल्स हैं यानि के मुखतलिफ किसम की मिसाले हैं सबसे पहली जो किसम है वो है limestone ये वली जो आपको sedimentary rocks नज़र आ रही हैं इनको कहते हैं limestone limestone क्या है? ये sedimentary rocks है यानि के इसका नाम जो है वो अलग है लेकिन है क्या? है ये एक sedimentary rocks क्योंकि ये मुखतलिफ किसम की चीजों के जमा होने से बनी है इसी तरह से अगर हम बाकी जो दूसरी मिसाले है sedimentary rocks की अगर हम उनका नाम लें तो वो है second जो example है वो है sandstone इस तरह से जो आपको बड़े बड़े पत्थर नज़र आते हैं इस रंग के इन्हें कहते है sandstones और sandstones क्या है? ये भी sedimentary rocks है और third जो किसम है जो तीसरी किसम है उसे कहा जाता है conglomerate conglomerate की अगर हम बात करें तो इसकी जो तसावीर हैं वो इन से थोड़ी से मुखतलिफ होती है ये जो हैं आपको जो यहां पे नज़र आ रही हैं ये क्या है? ये conglomerate है यहां पर आप देखें इन दोनों में फर्क है यहां पर आप देख सकते हैं कि इनकी जो appearance है जो जिस तरह से यहां में बैरूनी तो और पे नज़र आते हैं appearance कहते हैं कि कोई भी चीज हमें किस तरह से नज़र आती है तो ये क्या है? ये थोड़ी सी मुख्तलिफ है conglomerate जो हैं वो मुख्तलिफ होते हैं और जो sandstones हैं ये मुख्तलिफ हैं और limestone जो हैं वो भी इन से मुख्तलिफ हैं लेकिन ये जो तीनों चीज़े हैं sandstone, conglomerate और limestone ये क्या हैं? ये sedimentric rocks हैं यानिके ये sedimentric rocks हैं और किस तरह से बनी हैं? मुख्तलिफ किसम की minerals या फिर rate, मटी या जानदार के accumulation की वज़ा से यानिके उनके हजारों साल तक जब वो जमा रहती हैं तो वो sedimentric rocks बनाती हैं तो students, आज हमने study किया है sedimentric rocks के बारे में